तो आज हमारे पास आई हुई है फायरबोल्ट की दो latest smart watch, Fire-Boltt Quantum। तो ये वॉचेस कंपनी ने लॉन्च करी है लक्स एडिशन के अंदर एंड इन फ्यूचर कंपनी इस एडिशन में कुछ और वॉचेस भी लॉन्च करेंगी। तो बजट में काफी प्रीमियम लुकिंग स्मार्ट वॉच ये होने वाली है। लॉन्चिंग प्राइस इसकी है 3000 रुपए। 48 आवर के बाद इसकी प्राइसिंग इंक्रीज होकर हो जाएगी 4 से 4,500 रुपए। तो अगर आप इसको परचेस करना चाहते हो तो परचेस कर सकते हो, परचेस लिंक नीचे पे अवेलेबल है। तो बेसिकली ये वॉच मिक्सचर है traditional design and modern functionality का। तो बेसिकली ये वॉच उन लोगों को ज़्यादा फोकस करती है जिनको ट्रेडिशनल वॉचेस ज़्यादा पसंद आती हैं, लाइक रोलेक्स, राडो, ओमेक्स, टीसॉट जैसी। तो अगर आपको ट्रेडिशनल लुकिंग वॉचेस पसंद है एंड आपको बजट में एक प्रीमियम लुकिंग स्मार्ट वॉच चाहिए तो आप इस वीडियो का एंड तक देखते रहिए। तो ये वॉच हमारे पास दो कलर ऑप्शन में आई हुई है, रेड, ब्लैक एंड ग्रीन। एक वॉच को मैं कुछ दिनों से यूज़ भी कर रहा हूँ। तो बॉक्स और में Fire-Boltt Quantum की ब्रांडिंग है। ये ब्लूटूथ कॉलिंग स्मार्ट वॉच है। राइट, लेफ्ट एंड पीछे के पार्ट में इसके फीचर्स मेंशन किए गए हैं। प्राइसिंग यहाँ पे मेंशन है 19,999 रुपये। तो अब कर लेते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। सबसे पहले अपने रामपुरी को हम ऑन कर लेते हैं, रामपुरी मोड ऑन। तो ये रही वॉच, इसको रखते हैं हम साइड में भी। सबसे पहले एक पोगो पिन वाली चार्जिंग केबल, कुछ डॉक्यूमेंटेशन एंड एक टूल यहाँ पे दिया गया है जिससे आप अपने वॉच के स्ट्रैप को अपने साइज के अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। तो ये रही वॉच। तो दो कलर ऑप्शन में वॉच आती है, रेड एंड ब्लैक, जिसमें रेड एंड ब्लैक का कॉम्बिनेशन है। एक ग्रीन डायल में आती है। वॉच दिखने में काफी प्रीमियम सी लग रही है, जैसा आप देख सकते हो। इसको देख के लग नहीं रहा है कि ये 3000 रुपए की वॉच है, एक्सपेंसिव वॉच ये लग रही है। तो वॉच टोटली स्टेनलेस स्टील की बनी हुई है, डायल से लेके स्ट्रैप तक सब कुछ स्टील का इसका बना हुआ है। राइट पार्ट में क्राउन बटन एंड माइक्रोफोन है, लेफ्ट पार्ट में स्पीकर वेंट, पीछे के पार्ट में जहाँ पे सेंसर्स हैं उसके ऊपर सिरेमिक कोटिंग है। तो चार चार्जिंग पिन इसमें दिए गए हैं, वैसे नॉर्मली दो होते हैं। तो दो पिन है यहाँ पे डेटा ट्रांसफर के लिए, क्योंकि इसमें इनबिल्ट स्टोरेज का सपोर्ट है, तो अपने कंप्यूटर से आप डेटा को ट्रांसफर कर सकते हो इस वॉच में। क्राउन बटन इसका रोटेट होता है, बट इससे वॉच फेस वगैरह चेंज नहीं होते हैं। रोटेटिंग टैकीमीटर भी इसमें दिया गया है इसके टॉप पार्ट में, बट इसका भी कोई यूज़ इस वॉच में नहीं है, बस ये स्टाइल इस वॉच में ऐड कर देता है। वेट इसका हम चेकआउट कर लेते हैं, 138 ग्राम इसका वेट है। तो वॉच थोड़ी सी हैवी है क्योंकि ये टोटली स्टेनलेस स्टील की बनी हुई है। तो साथ में एक टूल भी है इसमें जिससे आप इसके स्ट्रैप को अपने साइज के अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। तो अगर आप देख पा रहे हो तो यहाँ पे आपको पिन्स नजर आ रहे होंगे। आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ इस टूल को इस तरीके से यहाँ पे रखना है, जहाँ पे पिन है वहाँ पे सेट करना है एंड इसको घुमाना है। उसके बाद इसकी पिन यहाँ से बाहर निकल जाएगी, उसके बाद आप उसको आगे की तरफ पिन कर दीजिएगा। तो इस तरीके से आप इसके स्ट्रैप को सेट कर सकते हो काफी आराम से। तो अब इसको ऑन करके इसकी ऐप के साथ हम सेटअप कर लेते हैं। तो ऐप है यहाँ पे H band, click to connect device में हम क्लिक कर देते हैं।
तो FB88 यहाँ पे लिखा हुआ चुका है वॉच का मॉडल नंबर, इसमें हम कर लेते हैं click and watch single click में पेयर हो चुकी है। तो 1.28 इंच की 2040 बाई 2040 पिक्सल रेजोल्यूशन की TFT display में दी गई है, जिसके कलर्स काफी ठीक आते हैं TFT के हिसाब से। आउटडोर में इसकी विजिबिलिटी भी ठीक है। 350 mAh की इसमें बैटरी दी गई है। कंपनी 7 डेज का बैटरी बैकअप क्लेम करती है नॉर्मल यूजेज में, बट अगर आप इसको हैवीली यूज करते हो, कॉलिंग को काफी हैवीली यूज करते हो, तो आपको इसमें तकरीबन 1 से 1.5 दिन का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। IP67 rated है, तो स्वेट से एंड वाटर स्प्लैश से इसमें कोई भी इशू नहीं आएगा। तो हाथ में पहनने के बाद वॉच काफ़ी प्रीमियम सी लग रही है, जैसा आप देख सकते हो। थोड़ी सी लूज मेरे हाथ में ही आ रही है क्योंकि मैंने इसके स्ट्रैप के साइज को एडजस्ट नहीं किया है। अगर इसका UI and touch response देखा जाए तो आप देख सकते हो बिल्कुल स्मूथ है, कोई भी इसमें ऐसा लैग मुझे फील नहीं हो रहा है। ऊपर है ड्रॉप डाउन मेन्यू, जहाँ पे सेटिंग है, DND option, नीचे पे है इसका म्यूजिक प्लेयर। तो यहाँ पे इसकी सेटिंग है, यहाँ पे फोन, वॉच एंड हेडफोन को आप पेयर कर सकते हो। अगर आप अपने फोन की म्यूजिक को कंट्रोल करना चाहते हैं तो आप फोन पे क्लिक करिए एंड फोन के म्यूजिक को आप इससे कंट्रोल कर सकते हो, like play and pause, next, previous and sound control. But phone का म्यूजिक वॉच में प्ले नहीं होता है। सेकंड ऑप्शन है इसमें वॉच का, तो वॉच में 128 GB की इनबिल्ट स्टोरेज है, तो अपने कंप्यूटर लैपटॉप से आप वॉच में सॉन्ग्स को अपलोड कर सकते हो काफ़ी आराम से एंड डायरेक्टली वॉच में ही सॉन्ग्स को प्ले भी कर सकते हो। तो जैसे अभी इसमें डेमो सॉन्ग है, इसको हम प्ले कर लेते हैं। स्पीकर की लाउडनेस काफ़ी ठीक है इसकी। सबसे नीचे पे ऑप्शन है हेडफोन्स का, तो अपने हेडफोन्स को आप इस वॉच से पेयर कर सकते हो एंड वॉच के जितने भी सॉन्ग्स हैं आप डायरेक्टली अपने हेडफोन्स में ही प्ले भी कर सकते हो। तो हेडफोन्स को हम पेयर करके चेकआउट कर लेते हैं। तो यहाँ पे गेम पॉड्स निंजा 601 लिखा हुआ आ चुका है। कनेक्ट, हेडफोन्स वॉच से पेयर हो चुके हैं। राइट और लेफ्ट में इसकी सारी शॉर्टकट ऐप्स हैं। ग्राउंड बटन को प्रेस करके आप मेन्यू में एंटर कर सकते हो। सबसे पहला ऑप्शन है इसमें वर्कआउट्स का, तो मल्टीपल स्पोर्ट्स मोड आपको इसमें मिल जाएंगे। वैसे वॉच स्पोर्ट्स को इतना फोकस नहीं करती है। पैडोमीटर भी इसमें है, sleep tracking, heart rate, blood pressure, blood oxygen भी इसमें है। तीनों को हम चेकआउट कर लेते हैं। तो हार्ट रेट BP check करने के लिए आपका स्ट्रैप एकदम टाइट होना चाहिए। मेरा स्ट्रैप थोड़ा सा ढीला है तो रीडिंग यहाँ पे थोड़ी सी गड़बड़ आ सकती है। सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं हार्ट रेट को। तो डेटा आप देख सकते हो काइंड ऑफ सिमिलर सा ही आ रहा है दोनों में हार्ट रेट का। अब चेक करते हैं ब्लड ऑक्सीजन 96 99, तो डेटा में काफी फर्क है। ब्लड प्रेशर 115077 एंड ये कितना एक्यूरेट है I don't know. Calling का इसमें ऑप्शन है, डायल पैड इसमें दिया गया है, तो एक नंबर हम डायल कर लेते हैं। स्पीकर काफ़ी लाउड है, कॉलिंग में वॉच ठीक परफॉर्म करती है। कॉन्टैक्ट भी आप इसमें ऐड कर पाओगे। कॉल लॉग आप चेक कर सकते हो, notifications, alarm, stop watch, timer, find phone, camera shutter and setting option. तो अगर ऐप को देखा जाए तो एज बैंड नाम की ऐप को कंपनी यूज़ कर रही है। तो इसके होम पेज में ही सही फिटनेस डेटा को आप चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे वर्कआउट्स का ऑप्शन है, तो यहाँ पे वर्कआउट आप ट्रैक कर सकते हो। माइन में यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन है वॉच का ही। यहाँ पे नोटिफिकेशन आप चेक कर सकते हो, जिस भी ऐप का नोटिफिकेशन चाहिए आपको अपनी वॉच में उसको आप यहाँ से ऑन कर पाओगे। कॉन्टैक्ट आप यहाँ से ऐड कर पाओगे अपनी वॉच पे, अप टू 10 कॉन्टैक्ट आपकी वॉच में ऐड हो सकते हैं। डायल सेटिंग यानी वॉच फेसेस, तो 4 इसमें इनबिल्ट वॉच फेसेस हैं। फोटो वॉच फेस भी यानी कस्टम वॉच फेस का सपोर्ट, तो अपने अकॉर्डिंग कोई भी पिक आप अपनी वॉच पे लगा सकते हो। मोर वॉच फेसेस यानी क्लाउड बेस्ड वॉच फेसेस, तो ऑलमोस्ट आपको 100 क्लाउड बेस्ड वॉच फेसेस में मिल जाएंगे, बोथ एनालॉग एंड डिजिटल। इसके अलावा गूगल फिट ऐप या एप्पल हेल्थ के साथ फिटनेस डेटा को सिंक करने के लिए यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं है। अगर सेंसर्स की यहाँ पर बात की जाए तो वॉच सेंसर्स को उतना फोकस नहीं करती है। ये वॉच मेनली फोकस करती है ग्रेट लुक्स को, good display, Bluetooth calling, inbuilt storage and TWS connectivity। बाकी अगर आपको सेंसर्स काफी अच्छे चाहिए तो आप Fire-Boltt की अदर वॉचेस चेकआउट कर सकते हो, जिनमें आपको काफी अच्छे सेंसर्स मिल जाएंगे फिटनेस के लिए। तो अगर आपको बजट में एक ट्रेडिशनल लुकिंग वॉच चाहिए जो लुक वाइज काफी प्रीमियम हो, टोटली स्टेनलेस स्टील की जो बनी हुई हो, डिस्प्ले जिसकी अच्छी है, इसमें TWS connectivity का सपोर्ट हो, इनबिल्ट स्टोरेज हो जिसमें म्यूजिक आप वॉच में ही प्ले कर पाएं, कॉलिंग का आपको सपोर्ट चाहिए तो डेफिनेटली आप इस वॉच को चेकआउट कर सकते हो। बाकी अगर आपके मन में कुछ क्वेश्चन हो इस वॉच से रिगार्डिंग तो आप वो भी पूछ सकते हो हमसे कमेंट करके। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को कर दीजिए लाइक। चैनल पर अगर पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, हमें अपना सपोर्ट दिखाइए। तो मेरा नाम ऋतिक एंड मैं मिलता हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में।